Ranbir Kapoor की फिल्म Animal box office पर जमकर बवाल काट रही है। वहीं रिलीज के दसवें दिन फिल्म ने शाहरुख खान की पठान की कमाई का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। साउथ के फेमस डायरेक्टर sandeep reddy vanga की फिल्म Animal ओपनिंग डे से ही box office पर शानदार कमाई कर रही है। वहीं अब रिलीज के दसवें दिन शाहरुख खान की फिल्म पठान को धूल चटा दी है। फिल्म ने इंडिया में तीन सौ अट्ठासी दशमलव तीन सात करोड़ का और दुनिया भर में सात सौ करोड़ से ज्यादा का बिजनेस कर लिया है। हालांकि इस लिस्ट में पहले नंबर पर अब भी शाहरुख खान की फिल्म जवान ने कब्जा जमाया हुआ है। box office world wide के अनुसार फिल्म ने दस दिनों में इंडिया कलेक्शन तीन सौ छियानवे दशमलव तीन एक करोड़ का बिजनेस किया था और वहीं वर्ल्ड वाइड कलेक्शन की बात करें तो फिल्म सात सौ संतानवे दशमलव पाँच जीरो करोड़ कमाए थे। वहीं अब इस लिस्ट में शाहरुख खान की पठान को पछाड़कर Animal नंबर टू पर आ गई है। बात करें शाहरुख खान की पठान की तो इस फिल्म ने box office पर जबरदस्त कमाई की थी। box office world wide के अनुसार इस फिल्म ने दस दिन में हिंदी इंडिया कलेक्शन में तीन सौ छियासठ दशमलव चार जीरो करोड़ और वर्ल्ड वाइड सात सौ उनतीस करोड़ का बिजनेस किया था। Animal में ranbir kapoor ने पहली बार एक खूंखार इंसान का किरदार निभाया है जो अपने पिता के लिए पूरी दुनिया से लड़ जाता है। साथ ही में फिल्म में rashmika mandanna के साथ उनकी रोमांटिक केमिस्ट्री भी देखने को मिल रही है। ranbir kapoor के अलावा फिल्म में बॉबी देओल के किरदार ने चार चांद लगा दिए हैं। फिल्म में उनका रोल भले ही छोटा हो, लेकिन इसके जरिए बॉबी ने एक बार फिर अपना स्टारडम हासिल कर लिया है।